हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, इस वीडियो में बात होने वाली है केवल और केवल एक ही शेयर के बारे में, ठीक है, और किसकी वो भी आपको पता चल ही गया होगा। बट चलिए स्टार्ट कर लेते हैं फॉर्मेलिटी के साथ ही। जैसे कि आपको पता है रिन्यूएबल एनर्जी ये सेक्टर तो काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दे रहा है और भविष्य में भी देता रहेगा, ठीक है। जिस प्रकार से सरकार का फोकस यहाँ पे बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है, और ये सिर्फ हमारे भारत देश का ही बात नहीं है, पूरे विश्व में अगर हम बात करें तो रिन्यूएबल एनर्जी को काफ़ी ज़्यादा प्रोत्साहन मिलते हुए देखने को मिल रहा है। इसमें देखा गया तो काफ़ी सारे शेयर्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं, ठीक है ना। हर एक स्टॉक की अगर हम बात करें जो एक्चुअल में फंडामेंटली अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है, उन्होंने काफ़ी अच्छे रिटर्न्स जनरेट करके दिए हैं। सो इसी सेगमेंट की अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता ही है Tata power, yes Tata power इसी सेगमेंट में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे दे रहा है, ठीक है। एंड हम कह सकते हैं लगभग 12 साल से जो परफॉर्मेंस चल रहा था TATA POWER का, ठीक है, 2008 से लेकर अब कह सकते हो लगभग 20 तक, हर किसी ने देख लिया कि पावर जनरेशन, डिस्ट्रीब्यूशन, ट्रांसमिशन ये कोई प्रॉफिट कमाने वाला तो धंधा होता नहीं है, बिकॉज उस पर सरकार का रिस्ट्रिक्शन होता है। बट रिन्यूएबल एनर्जी की बात करें, फिलहाल तो सरकार का कोई रेस्ट्रिक्शन है नहीं, एंड यही वो गेम चेंजर वाला हथियार TATA POWER को भी यहाँ पे मिल चुका है, बाकी अन्य कंपनीज को भी मिल चुका है, जिसके चलते आप देख सकते हो इनका जो चार्ट पैटर्न है वो कैसे पूरी तरीके से यहाँ पे बदला जा चुका है। सो ये इतना लंबा प्रवचन क्यों चल रहा है और हर वीडियो में चलता है, क्योंकि हम लोगों को पता होना चाहिए कि भाई उस बिजनेस में जो 12 साल से नीचे ही जा रहा था, ऐसा क्या हो गया भाई कि 12 महीने में ही सब कुछ बदल गया करके। तो उसके पीछे का रीज़न ही यही है दोस्तों कि रिन्यूएबल एनर्जी, रिन्यूएबल एनर्जी मतलब सही सब कुछ आ गया इसमें, इलेक्ट्रिक व्हीकल भी आ जाता है, चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर आ जाता है, सोलार पावर आ जाता है, विंड पावर आ जाता है, सब कुछ, ठीक है। तो ये वो रीज़न है दोस्तों जिसके चलते इसके दिन बदले हैं और काफ़ी सारे स्टॉक के दिन बदले हैं। सो ये इतना मैं क्यों बता रहा हूँ सबसे पहले कि नंबर्स के ऊपर जाने से पहले, क्योंकि हम लोगों को यही चीज़ चेक करनी है, रिन्यूएबल एनर्जी, इसमें इसका क्या कंट्रीब्यूशन है, इसमें इसका क्या परफॉर्मेंस है, किसका, TATA POWER का, क्योंकि यही वो चीज़ है जिसने TATA POWER के दिन बदले हैं, वरना TATA POWER जैसा मतलब बोलते हैं ना खराब स्टॉक कोई था ही नहीं। आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ था ही नहीं ना, क्योंकि नॉर्मल बिजनेस क्या करना है भाई वहाँ पे हम लोगों को, ट्रेडर लोग पैसा कमाते रहते थे, इन्वेस्टर क्या टाइम 10 साल 12 साल बिताकर क्या करोगे, अपना वेल्थ को इरोड ही कर दोगे। सो इसीलिए रिन्यूएबल एनर्जी, अगर आप TATA POWER को स्टडी कर रहे हो, उसके नंबर को स्टडी कर रहे हो, तो रिन्यूएबल एनर्जी का परफॉर्मेंस जानना ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ कि टाटा मोटर में भी जा रहे हो तो इलेक्ट्रिक व्हीकल में उनके फोरकास्टिंग क्या है, फ्यूचर के प्लान क्या है, वो जानना हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, वरना टाटा मोटर भी क्या ही था, कुछ भी नहीं था, ठीक है। वहाँ पे तो मारुति ने ही कब्जा करके रखा हुआ था, 50% से ज़्यादा का मार्केट शेयर, सेकंड पे हुंडई था, थर्ड पे टाटा मोटर था, तो कैसे पलट गया वो इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड। तो आप किसी भी कंपनी में जा रहे हो, ठीक है, लॉजिकली जा रहे हो, तो ये चीज़ें देखना इंपॉर्टेंट बात बनती है, ठीक है। तो इस विषय की भी अगर हम लोग बात करें TATA POWER के नंबर्स की, तो हम लोगों का खास फोकस रहेगा रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड, एंड उसमें भी थोड़ा सा दिमाग लगाना है भाई कि एकदम से यहाँ पे कोई उछाल नहीं आने वाला है कि अभी 100 कमाते थे और सीधा जाके 1 लाख कमाएंगे, नहीं।
ऐसा नहीं होने वाला। टाइम लगेगा भाई इन चीज़ों को प्रमोट करने के लिए, सरकार भी प्रमोट करते हुए देखने को मिले। इसमें एक ड्रॉबैक कौन सा है रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड? हाँ, इसका जो फर्स्ट एडॉप्शन जो कॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। आपको बेनिफिट इसके लॉन्ग टर्म में ज़रूर मिलेंगे, आपका कॉस्ट रिकवरी भी यहाँ पे हो जाएगा, बेनिफिट ज़रूर मिलेंगे, बट इनिशियल स्टेज में इनको अडॉप्ट करना ये थोड़ा खर्चीला रहता है। इसलिए तो ये कंपनियां बार बार सरकार से दरख्वास्त करती है। आपने जैसे पी एल एस स्कीम लाया, वैसे ही जो कस्टमर भी रहते हैं जो यहाँ पे इन चीज़ों को अडॉप्ट करेंगे उनके भी फेवर के लिए कुछ चीज़ें लेकर आ जाइए। इसलिए तो सरकार ने रूफटॉप सोलर पैनल से रिलेटेड प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना लाई, ठीक है। एक करोड़ घरों के ऊपर सोलर रूफटॉप सेटअप होंगे तो उससे रिलेटेड तीन सौ यूनिट बिजली फ्री क्यों लाया जा रहा है? इसी चीज़ को प्रमोट करने के लिए। तो ये सारी बातें हम लोग को बिजनेस ओरिएंटेड सोचना आना चाहिए, चार्ट पैटर्न या फिर ये प्राइस बीज नहीं देखना है, ठीक है। बिजनेस में दम होगा ना दोस्तों, बिलीव मी, ये जो बीच का जो डॉट है ना three nine two point four five, वो डॉट भी हट जाएगा। अगर बिजनेस सही होगा, सही डायरेक्शन में अगर कंपनी जारी होगी तो शेयर इतना बड़ा बन सकता है। तो ये चीज़ें इतना ज़्यादा मायने नहीं रखती हम लोगों के लिए, ठीक है। वो ट्रेडिंग के हिसाब से चीज़ें देखी जाती है, ओवर वैल्यूड है, यही है, वो है। बिजनेस के हिसाब से देखा गया तो कंपनी का जो बाकी का परफॉर्मेंस कैसा है, ठीक है, धंधा कैसा चल रहा है, वो देखना इंपॉर्टेंट रहेगा। तो चलिए अभी नंबर्स के ऊपर जंप कर लेते हैं। ये सारी चीज़ें हमें पता होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि बस नंबर देख लिया दस का बारह हो गया, पंद्रह हो गया और नंबर अच्छा है या बुरा है, नहीं। टाइम लगता है भाई। बिजनेस अगर आपने खुद से भी करने की कोशिश की होगी तो कभी ऐसा ग्राफ ऊपर ही नहीं रहेगा, प्लस माइनस प्लस माइनस करके जाता है। तो चलिए इस वक्त देख लेते हैं TATA POWER के नंबर कैसे रहे, एंड खास करके रिन्यूएबल एनर्जी, ये जो हिडन फैक्टर है उसको खास करके हम लोगों को ज़्यादा वेटेज यहाँ पे देना है। तो चलिए नंबर को तो मैंने ओपन यहाँ पे कर लिया है, जो भी फिगर्स रहेंगे I guess crore में ही रहेंगे, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। हाँ, करोड़ में ही लिखा हुआ है, ठीक है। सो, सबसे पहले हम कंसोलिडेटेड नंबर देख रहे हैं, दिसंबर सितंबर दिसंबर सीक्वेंस, ठीक है, ओके, ठीक है। सो, अभी आ जाते हैं कंपनी का टोटल इनकम कितना है, पंद्रह हज़ार दो सौ नाइन्टी फोर करोड़, ठीक है। सोलह हज़ार करोड़ इसके पहले था, चौदह हज़ार चार सौ करोड़ एक साल पहले था, तो ईयरली चलो जंप है, क्वार्टरली थोड़ा सा डाउनफॉल नज़र आ रहा है, कोई बात नहीं। आगे बढ़ लेते हैं थोड़ा सा कि इतना कमाने के लिए कितना खर्चा किया वो भी आप देख सकते हैं, फोर्टीन थाउजेंड के रेंज में था, उसके पहले तेरह के रेंज में था। सो इनकम से एक्सपेंस हटा देंगे, प्रॉफिट मिलेगा या फिर लॉस मिलेगा। तो चलिए देख लेते हैं प्रॉफिटेबिलिटी बिना किसी एडजस्टमेंट का कितना है, वन ज़ीरो फोर ज़ीरो करोड़ यह इस वक्त का प्रॉफिट, जो लास्ट टाइम था one two seven five crore rounded पकड़े तो, एंड एक साल पहले था सिक्स फिफ्टी सिक्स करोड़। सो हम कह सकते हैं ईयरली परफॉर्मेंस बिना किसी एडजस्टमेंट के प्रॉफिट वाला अच्छा परफॉर्मेंस है। क्वार्टरली बात करें तो थोड़ा सा डाउनफॉल नज़र यहाँ पे आ जाता है, ठीक है। अभी ये भी फाइनल प्रॉफिट तो है नहीं, इसमें भी काफ़ी सारे एडजस्टमेंट होते हैं। इस कंपनीज के भी नंबर को पढ़ना मतलब काफ़ी सरदर्द रहता है, बहुत सारे एडजस्टमेंट रहते हैं, बहुत सारे। सो वो सारे एडजस्टमेंट पकड़ने के बाद उसके बाद आप देख सकते हो टैक्स को भी इंक्लूड कर ही लेते हैं सरकार को टैक्स देने के बाद। फाइनल जो प्रॉफिट फॉर द पीरियड और द ईयर जो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है वो कितना है, ये देखिए वन ज़ीरो सेवन सिक्स करोड़, ये कंपनी के हाथ में बचा हुआ प्रॉफिट।
तीन महीने पहले कितना था? वन ज़ीरो वन सेवन था और एक साल पहले वन ज़ीरो फिफ्टी टू। सो आप देख ही सकते हो कि ऑलमोस्ट सेम रेंज में थोड़ा सा जंप है। एक साल पहले वन ज़ीरो फिफ्टी टू था, वो वन ज़ीरो सेवन सिक्स हुआ, और तीन महीने पहले वन ज़ीरो वन सेवन था, वो वन ज़ीरो सेवन सिक्स हुआ। सो ओवरऑल हम यहाँ पे कह सकते हैं कि चलो नंबर फ्लैटिश अप है, ठीक है, ऐसा नहीं कि एकदम सुपर डुपर हिट या फिर ऐसा करके, बट फ्लैटिश अप देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। बट जैसे मैंने कहा ये तो नंबर ठीक है, मुझे जो ज़्यादा रुचि है वो कंपनी के सेगमेंट वाइज रेवेन्यू में है, वहाँ पे मुझे देखना है कि कंपनी का रिन्यूएबल एनर्जी में परफॉर्मेंस क्या है, ठीक है। ये तो हम लोगों ने ऊपर ऊपर से देख लिया, ठीक है। ये यहाँ पे अगर 900 भी होता ना, यहाँ पे 900 भी, तो भी मैं इसको इतना ज़्यादा वेटेज नहीं देता जितना मैं रिन्यूएबल एनर्जी को वेटेज देने वाला हूँ, क्योंकि वो एक ऐसी चीज़ है जो कि इनके पूरे आने वाले भविष्य के गेम को चेंज करने वाला है, ठीक है। एंड इसके लिए काफ़ी समय भी लगेगा, ये मैं टाइम टू टाइम आपको बता चुका हूँ। सो ईपीएस की बात कर लेते हैं, चलो अर्निंग्स भी आप देख सकते हैं 2.57, 2.93, 2.50, तो ईयरली जंप है, क्वार्टरली थोड़ा सा डाउन देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अभी आ जाते हैं दोस्तों मेजर हिडन पॉइंट के ऊपर, ठीक है। हिडन पॉइंट मतलब जो मैंने शुरुआत में आप लोगों को बता दिया कि जो कमाई हो रही है वो कौन-कौन से सेगमेंट से हो रही है, उसको यहाँ पे देख लेते हैं। इसको थोड़ा मैं जूम कर लूँ तो और बेटर आपको व्यू मिल जाएगा, ठीक है। सीक्वेंस देख लेते हैं, दिसंबर सितंबर दिसंबर, फाइन। सो ये देखिए, ये वाला था वो पावर जनरेशन जो हम लोग बोलते हैं ना, ये देखो ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन, ये इनका धंधा है, ठीक है, यहाँ पे ये चलता रहता है। बट हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, एटलीस्ट मेरे लिए, हमारे लिए तो नहीं बोलना चाहिए, चलो मेरे लिए तो वही भाई रिन्यूएबल एनर्जी, ये वाला, ये सबसे मेजर है। सो, इस एक ज़माने में ऐसा था कि 1500 करोड़ का भी धंधा नहीं होता था, ठीक है। एंड अभी अगर हम देखेंगे तो 2500 करोड़ के पास कंपनी का रिन्यूएबल एनर्जी का रेवेन्यू जा रहा है, कितना फ़र्क है देखिए, ठीक है। और ये शुरुआती स्टेज है भाई, अभी तक तो मतलब कुछ भी नहीं हुआ है, बहुत समय लगने वाला है इसको, सालों साल। मैंने बीच में एक वीडियो भी बनाया था कि आप electric vehicle and renewable energy में निवेश ना करो करके, ऐसा वीडियो बनाया था। क्यों ऐसा आगे लिखा था, क्यों निवेश ना करो? क्योंकि आप उतना लंबा होल्ड ही नहीं कर पाओगे। आप मेरे बात को समझो, जो इंसान लंबी पारी नहीं खेल पाएगा ना, वो इलेक्ट्रिक व्हीकल रिन्यूएबल एनर्जी को देखो ही मत, बहुत समय लगने वाला है इसको ग्रो करने के लिए, ठीक है। हाँ, अगर कोई इंसान ये कहता है कि भाई मैं लंबी पारी खेलने के लिए तैयार हूँ, तो उसके लिए सेक्टर बना हुआ है, कौन सा है? ईवी एंड रिन्यूएबल एनर्जी, ठीक है। क्योंकि काफ़ी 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 टाइम ये मांगेगा आपसे, हो सकता है एक एक डेढ़ डेढ़ साल स्टॉक ना चले, जो कि हम लोगों ने TATA POWER में देख भी लिया था, उसको हम लोग थोड़ी देर बाद चार्ट पैटर्न के ऊपर मैं आपको दिखा भी दूंगा कि नहीं चलते स्टॉक, ऐसा थोड़ी ना ऐसा है कि रोज़ भागेंगे करके, ठीक है। और ये ऊपर से देखा गया तो साइज़ में भी बड़ी कंपनी है, तो इस प्रकार के नज़ारे अगर आप मेंटली झेलने के लिए रेडी हो तो फिर ऐसे कंपनीज के बारे में आपने निवेश करने के बारे में विचार करना चाहिए। तो चलिए, कंपनी का रिन्यूएबल एनर्जी में कितना है इस वक्त की कमाई, 2484, थोड़ा राउंडेड फिगर ले लेता हूँ। लास्ट टाइम था 2146 और एक साल पहले था वन सेवन, चलो वन नाइन वन सेवन लेते तो उन्नीस सौ सत्रह हो गया चौबीस सौ एटी फोर, ऑलमोस्ट पच्चीस सौ, और टू वन फोर सिक्स कितना हो गया, ऑलमोस्ट पच्चीस सौ के करीब। तो ये वाला जो परफॉर्मेंस है ये देखकर मुझे काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। ओवरऑल अगर नंबर्स अगर हम देखें तो फ्लैटिश थोड़ा सा ही अप है, बट मुझे ऐसा लगता है, ये मेरा पर्सनल मानना है कि मार्केट रिन्यूएबल एनर्जी सेगमेंट को देखकर ही TATA POWER के नंबर्स को यहाँ पे कंसिडर कर रहा है कि वो कैसा कर रहा है करके, क्योंकि यही वो चीज़ थी, वरना कोई मुझे तो नहीं लगता है कि भाई 2020 से पहले इसको देखता भी था, एटलीस्ट मैं तो देखता भी नहीं था, कोई सेंस की बात ही नहीं थी। बट रिन्यूएबल एनर्जी के चलते ही इसके दिन बदलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, और यही चीज़ इनके दिन बदलेंगे। अगर कल TATA POWER ये बोल दे कि रिन्यूएबल एनर्जी के लिए हम अभी काम नहीं करेंगे भाई, ये स्टॉक ही खत्म हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि पूरा जो ये स्टॉक चल रहा है वो इसी सेगमेंट से रिलेटेड चल रहा है, और धीमे धीमे करके एक दिन ऐसा भी आएगा ये जनरेशन एंड ट्रांसमिशन को भी बीट कर सकता है, बट इसके लिए सालों साल रुकना पड़ेगा, ठीक है। ऐसा नहीं होता है कि भाई एक ही दिन में जाके कोई हंड्रेड सेंचुरी मार देगा, टाइम लगेगा, लंबी पारी खेलनी पड़ेगी, तब जाके आप वो स्कोर कर पाओगे। सो ओवरऑल अगर मैं कंक्लूजन बोल दूँ तो कंक्लूजन में ये जो रिन्यूएबल एनर्जी वाला सेगमेंट है ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा है, वरना टोटल नंबर देखा गया ना ठीक ठाक रहा है, बट ये वाला जो सेगमेंट है ना इसी चीज़ को पकड़कर शायद से अभी कल तो छुट्टी है, मतलब मंडे के दिन मार्केट शायद से मुझे ऐसा लगता है कि बाजार इसको ज़रूर थम्स अप यहाँ पे दे भी सकता है। दे ना दे उससे हम लोगों को फर्क नहीं पड़ता है, बिकॉज हम एवरेज परफॉर्मेंस को देखते हैं। अगर आप एक लंबी अवधि के इन्वेस्टमेंट के हिसाब से सोच रहे हो एंड एवरेज परफॉर्मेंस इनका काफ़ी अच्छा है। एंड सबसे मेजर चीज़ होती है काबिलियत, तो काबिलियत तो इस कंपनी में ज़बरदस्त देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो उस हिसाब से हम लोगों ने विचार यहाँ पे करना है। तो मंडे के दिन भागे, बहुत भागे, गिरे, बहुत गिरे, इससे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को इतना कोई फर्क तो यहाँ पे नहीं पड़ेगा, शॉर्ट टर्म वाले खेलते रहते हैं। बट पर्सनली अगर देखा गया इस सेगमेंट के चलते रिन्यूएबल एनर्जी को ज़रूर मार्केट यहाँ पे कंसिडर कर सकता है। सो ठीक है दोस्तों, TATA POWER से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे वो तो मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रख ही दिए हैं। एंड अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, इनके ओवरऑल नंबर्स अगर आप इसके पहले भी चेक करोगे ना तो इतने आपको एनर्जेटिक नहीं मिलेंगे, फिर भी स्टॉक भागे जा रहा है। इसके पीछे का रीज़न ही रिन्यूएबल एनर्जी है, उससे रिलेटेड जितने खबरें आएंगी सरकार के ओर से, जितना सपोर्टिंग वाला पॉजिटिव खबर यहाँ पे निकलते रहेगा। एंड सेगमेंट वाइज रेवेन्यू में रिन्यूएबल एनर्जी जितना अच्छा करते जाएगा ये स्टॉक हम लोगों को उतना ही अच्छा परफॉर्मेंस देते हुए देखने को मिलेगा। पर याद रखना इसके बीच में इस प्रकार के बीच बीच में ऑब्स्टिकल्स आते रहेंगे। ऑब्स्टिकल्स आपको हर स्टॉक में देखने को मिलेंगे, रेलवे पकड़ लो, ये पकड़ लो, वो पकड़ लो। ये देखिए जैसे मैंने आपको बोला था ना, यहाँ से लेके यहाँ तक काउंट कीजिए, एग्जैक्टली डेढ़ साल स्टॉक एक ही रेंज में था, तो लोगों का वही स्टार्ट हो गया, अरे ये तो भाग रहा था, अच्छा बता रहा, बता रहे थे आप, ये स्टॉक अच्छा है वैसा है, डेढ़ साल हो गए चल ही नहीं रहा। अरे भाई लंबी अवधि इन्वेस्टमेंट इसलिए बोला जाता है कि सालों साल रिटर्न्स यहाँ पे बनेंगे नहीं करके, ठीक है। डेढ़ साल नहीं बना, उसके बाद ऐसा भागा कि आप देख सकते हो 300 से 400 के रेंज तक कब आ गए किसी को पता ही नहीं चला, ठीक है। ऐसी चीज़ें होती है, हो सकता है 300 से लेकर मतलब अभी 400 से लेकर 500 तक कई समय तक वो चलेगा ही नहीं करके, और कब हज़ार का बन जाए We don't even know. So काबिलियत होनी चाहिए एंड वो काबिलियत नजर आ जाती इस कंपनी में, तो जरा आप फर्दर इस कंपनी को यहाँ पे स्टडी कर सकते हो इन्वेस्टमेंट के हिसाब से। मेरे साइड से भाई कोई रिकमेंडेशन नहीं, खरीदना है, बेचना है, होल्ड करना है, एवरेज करना है, वो हर किसी का अपना अपना पैसा भाई, अपनी अपनी मर्जी। बट ओवरऑल नंबर्स के हिसाब से अगर देखा गया तो ओवरऑल नंबर फ्लैटिश अप ही देखने को यहाँ पे मिल गए, बट रिन्यूएबल एनर्जी वाले पॉइंट ने हम कह सकते हैं इस कंपनी सही डायरेक्शन में जारी है, ये पॉइंट तो यहाँ पे इन्वेस्टर को बता दिया है। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।